जी आज का जो आज टाइपस आफ मेडिटेशन के बारे में पढ़ रहे हैं तो मेडिटेशन एक ब्रॉड टर्म है इसके अंदर जो हमा मुखिफ टेक्नीक साथी है और इसके मुखिलिक कंपोनेट से सब का परपस एक ही है इनर पीस्फुल अब जो टाइपस हैं उनमें पहले नमबर पर गाइडिट मेडिटेशन आ रहे हैं दूसरे नमबर पर मंत्रा मेडिटेशन माइडफुल्नेस मेडिटेशन पी कॉंक मेडिटेशन काईची मेडिटेशन ट्रांस्टिडेंशन मेडिटेशन योगा इन सारों का मैं आपको ज़रा डिटेल में एक एक चीज़ का पताते हूँ काईडिट मेडिटेशन में जो है आप सबने भी माशाला हर एक ने कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें इमेजनरी तोर पे विज्यूलाइज की होंगी अपने लाइफ में डिफरेंट जगों से ये चीज़ें आपको मिली होंगी सुनने में और खुद भी एकस्पिरियर्स की होंगी कि जब कभी किसी को स्ट्रेस हो गई ऐसी सिचुएशन हो तो खुद को रिलाक्स करने के लिए वो इसी सिचुएशन ऐसी प्लेस में चला जाएए छो हम प्लका है के जहां पर उपने आपको रेलाक्स फील करें कि यह गाइडीर मैंडिटेशन इसमें जो हाँ सेंसे उसमें किसी चीज का नजारा करना कोई चीज ऑचiosa स्मेल करना टेस्ट करना यह सागी चीजै उसके साथ Guided Meditation में एक है उना हमारे हैं तो जो Guided Meditation है इसमें वह सारा Guided Meditation में इसमें वह सारा डायट किया जाता है. ताकि स्ट्रेस, जो स्ट्रेसtı के लिए, यह स्ट्रेस के लिए है के लिए है इन सब lez iki से निकलने के लिए जो Affirmation दी जाती है. तो वह एकye टीचर जो है जो उनका गाइडलाइन देने वाला वो अपनी वाइस में जो है ना वो इस तरह की गाइडिड मेडिटेशन देती जिस तरह यूट्यूब पे भी बहुत सारी गाइडिड मेडिटेशन पड़ी हुई है कुछ लोगों ने भी जैसे एक रिसेंट वक्षाप अटेंड की मंत्रा मेडिटेशन जिस तरह से हम लोग कोई वर्ड हो सकता है कोई खमोशी से किसी भी थौट पे किसी वेक्ट पे सारी इन चीजों से डिस्ट्रेक्ट करने के लिए जो कोई नहीं कोई वर्ड जिस तरह से हम अपना कहें तो कल्मा को बढ़ते हैं तो कुछ लोग आला का मान्त फेंड कि कि बीधões सुन कीने का थी मैजतिश oh вы कि अश्पें रहा हाऑस on t bowling के साथ जो उस पह बार बार अपिटेशन करते हैं उस कि प्रेक्टिस करते हैं माइड फुलनेस मेड़ीटेशन की ताइप इसमें जो हैना छो बयार नस सभ अभरनास बहुति कि अगर भी काम अगर हम कर रहे हैं तो यह भी अगर अगर हम उस पूरे फोकस के साथ करें तो यह भी एक मैडिटेशन और मैं अगर हम भाउंसे पूंजा ब्राइब बाउंस अगर हम पूंजाओं लिए कि हर तो इस बै APPाँशित कि ऐसलीन है तो मैं अगर है Не तो इसलिए हमारा कोई भी काम जब हम करें तो mindfulness के साथ करें, बोल के करें, तो वो जो हमारी conscious awareness है, जो कि 97% जो हमारा सब conscious दुनिया में सर्वाइब करते हैं, 3%, कुछ लोग इसको 5% करते हैं, 5% जो है वो हमारी conscious memory है, जिससे अल्ला ने भी हमारे बारे इसी का पूछना है, कि 5% तो हमारा इख्तियार था, 95% हमारा अपने पर इख्तियार नहीं है, क्योंकि हम habitual mind के साथ यहां पर सर्वाइब करते हैं, हम जो जितनी आदत बन चुकी होती है, जितनी memory बन चुकी होती है, उसे से हमारा काम हम दुनिया में काम करते हैं, जो हमें 5% का वो ही अल्ला ने हमसे पूछना है, कि हम विशओर में ने दिया था, तो इस शओर को जो हमारा conscious awareness है, वो meditation में, या mindfulness की जो techniques हैं, उनके साथ, ये conscious awareness जो आना वो बढ़ती है, तो इसमें मुख्लिफ तरीके से हम अपनी थौट को भी observe कर सकते हैं, अपनी emotion को observe कर सकते हैं, without judgment, हम इसको judgment, कोई भी चीज़ जो हमारे mind में चल रही है, उसको हम accept, उसको judgment नहीं कर सकते हैं, कि ये अच्छा है या बुरा है, सिर्फ और सिर्फ उसको पास हो रहने देंग, वो बज़रते रहें और हम इस चीज़ को observe करें, इसी तरह अगर mindfulness की techniques में, कोई भी अगर विसाल के तोर पे अगर हम खाना खा रहे हैं, तो हम उसको पाँच हूँ संसिस के साथ, उसको पहले से देखें, ये उसकी खाने के अच्छा है ऐच्छा है, उसको फेल करें, और टेस्ट करें, इसकी साँड जो चबाते हैं, पूरे पांच संसिस जब हम वेजी करके किसी भी चीज को तो ये भी हमारी एक mindfulness की टक्नीक है तो इसके साथ भी जो हना हमारी ये भी एक किसम की meditation ही है और उससे भी हमारी जो हना conscious awareness बढ़ती है हमारे emotions, thoughts उनको भी हम control में रख सकते हैं और ये भी एक अच्छी टक्नीक है और बाज वकात हम लोग कर भी होते हैं लेकिन हमें पता नहीं होता कि इस टक्नीक का नाम किया ये जो फोर्थ नंबर पे अट्वी कॉंग मेडिटेशन ये चाइनीज के जो है उनकी meditation है ये इसमें जो और फिजिकल मुमेट्स और रिलैक्सेशन और साथ ब्रीधिंग पर फोकस हैं तो इसमें हमारे आँ तो ये नहीं इस्तमाल होती ही लेकिन अगर इसमें आपको में एक चीज़ बता दू कि हम अपने इस meditation को हम कैसे कर सकते हैं वो इसमें जब हम वाक कर रहे हों चल रहे हों तो जब हम gratitude gratitude भी एक बहुत अच्छी टेक्नीक है इस सब इमोशनल इंटेलिजेंस इंप्रू होती है अवराल जो हैना इंसान की अवेरनेस अवराल इंटेलिजेंस हर चीज़ में इंटेलिजेंस होता है जब हम पूरे दिन में एक दफाह 100 जो steps है वो अल्ला का शुकर अदा करके gratitude में हर स्टप में अल्ला का शुकर अदा करके हम दौक करें तो ये भी हमारी meditation है और इसमें हम बहुत असानी से जो हना हम अपनी health को इंप्रूब मतलब इसके तो ऐसे results है कि अगर ये वरी जो मैंने अपनी technique बताई है वैसे तो ये चीज़ें नहीं बताते लोग अपने courses में और workshop में ये चीज़ें बताई जाती है तो मैंने इस meditation में ये बहुत सी चीज़ें आपको इसलिए बता रही हूँ कि अगर आप में से कोई ये चीज़ें करना चाहता है और अगर कर लेगा तो वो बहुत इसके अच्छे results उसको मिलेगी तो ये gratitude की है कि अपने आपको उसमें पूरा body जो हैना वो gratitude फील कर रहा होगा ख़दा के शुकराने में रहेंगे ख़दात आला ने जो चीज़ें दियें जो नियमत दियें तो अगर 100 स्टप ये तो बहुत असानी से बंदा कर सकता है और हर स्टप में फील करके तो पूरी पूरी क्री मॉमेटेस करते हैं ये इसी तरह की मेडिटेशन है इस किसम की जो जो अबपने आपको आज उसने अपने आप को अपने आपको असांद किया होता है । कंपरटेबल जिसमें क्मंत्रा के साथ करेंगा इसकी बशेश रेदिशाइशन में । इस तरह कि मैडिटेशन दे भी जो खार बहुतandra रिलैकसेशन और रेस्ट बड़ी को देवा थिया पूरी रेस्टिंग आलत में इंसान बैठा होता है और उससे जो है उसको बहुत इनर पीस मिलता है और जो का इनसेंट्रेशन है उस पे बहुत ज़्यादा फोकस होता है और उसकी कंसेंट्रेशन बढ़ती है योगा इसके बारे में तो आप सब को बहुत अच्छी तरह से जादा पता है और योगा की वज़ा से बहुत से लोगों को बहुत जादा इमोशनल जो है ना इंटेलीजेंस इंपरू होती है और उनकी बाड़ी शेप्स वेड रिडूसिंग मेंटल इल्थ फीजिकल इन सब च उसका इसके अच्छी बाड़ी को फ्लेक्सिबल और रिलेक्सेशन माइन में यह लेके जाते हैं और उसमें इस योगा को झो लोग एक्सपिरिएंस करते हैं उसमें भी फोकस और अपनी मूमिट्स को बिजी करके और अपनी जो ब्रैथ को चंट्रोल करके वे यह सारी चीज के जो टाइम है वो बढ़ा दी है आज जो टाइम है उसको मैंने जादा करना है आज पंद्रा मिनट कर लेते हैं और इसके साथ उसके बाद आप से कष्टेन असर कर लेते हैं और जो आप लगों की एक्सपीरियंस से वो सुन लेते हैं तो अभी मैं आपको जो हैना कि क्या आप लोग जो हाना वो रेडी हो जाएं और विदन टो त्री मिनिट्स में स्टार्ट कर जो कि माइक में ने खुद आफ की है अभी मैं मेडिटेशन स्टार्ट करवाने लगी हूँ तो इन मैसेज भी आवे था कि दो मिनिट दें हम जड़ा रेडी हो जाएं तो इसलिए में माइक आफ की है कि माइक मुट ने खुद लगाद की है अपने आपको अपने पूरी बाड़ी को जो भी comfortable position आपको लगती है, उसमें बैठ जाएं. अपने पूरे फेस को, नेक को, हेड को, बैक से लेक से लेक से लेक से फ्रेंट गोल बोडी को रिलाक्स कर दें. पूरी तरह रिलाक्स कर दें, अपने आपको और अपनी आइस को close कर दें. अभी हम meditation स्टार्ट कर दें. अपनी बैठ पर फोकस करें. सांसूं को observe करें. थौर्ट के पीछे नहीं जाना. अपनी बैठ पर फोकस करें. अपनी सांसूं को observe करें. सोचों के पीछे नहीं जाना. बाले नहीं जाना. बाले नहीं जाना. बाले नहीं जाना. अपनी सांस को अबजर्व करें, अपनी सांसों को दियान दें, सोच के बीचे नहीं जाना अपनी सांसों को दियान दें अपनी सांसों को दियान दें नॉर्मल नेचरल ब्रीधिंग को अबजर्व करना है नॉर्मल जो आपकी सांसे आरी हैं उनको अबजर्व करना उस पर ध्यान देना है बिल्कुल खुद को रिलेक्स रखे नॉर्मल ब्रीधिंग पर फोकस करें आतक है धरिम सांसरी ओाय किसे करें दो ब्रीधिंग करें इन लोड़कर नॉर्ब रिलेक्स झाल हॉल अपनी सांसों पर ध्यान दे, सोच के पिछे नहीं जाना, be within your breath, don't follow thoughts. नॉर्मल ब्रीधिंग पर ध्यान दे, अपनी सांसों पर ध्यान दे, सोच के पीछे नहीं जाना, अपनी सांसों पर ध्यान दे, अपनी सांसों पर ध्यान दे, अपनी सांसों पर ध्यान दे, गयर ब्राइब ब्राइब दे, नॉर्मल नाचर ब्राइब ब्राइब नॉर्बेद, झाल अपनी सांसों पे ध्यान दे अपनी ब्रीधिंग को अप्जर्व करें, अपनी सांसों पे ध्यान दे, अपनी सांसों पे ध्यान दे, नहीं जाना हूँ, सोच आए वाफस अपने ब्रीधिंग की तरफ आओ, सोच को छोड़के सांस के पीछे हूँ, झाल अपनी सांसों पे ध्यान दे, सोच के पीछे नहीं जाना, झाल पीछे नहीं जाना, इन जाना, टुछे नहीं अजाना, इन से वाफस्टवो ठाव तोट्स्टॉ झाल झाल आपनी सांसुंप एद्यान दे झाल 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 झाल